इस रोमांचक कहानी की शुरुआत होती है लैरी नाम के एक आदमी को दिखाते हुए। लैरी तो बहुत ही ज्यादा अनलकी था और उसके साथ हमेशा बेकार ही होता। लैरी के बिहेवियर की वजह से उसकी वाइफ ने भी डाइवोर्स ले लिया होता है। साथ ही साथ लैरी अपने प्रोफेशनल लाइफ में भी कुछ अच्छा नहीं था। आज लैरी को अपने बेटे के एनुअल फंक्शन पर जाना था, लेकिन वो नहीं जा पाता। वो सीधा चला जाता है अपनी एक्स वाइफ से मिलने के लिए। लैरी ने देखा कि उसकी एक्स वाइफ अपने नए बॉयफ्रेंड डॉन के साथ मौजूद है, जो एक बहुत ही बड़ा बिजनेसमैन था। लैरी को तो अब अपने हिसाब से कोई अच्छी जॉब मिल नहीं रही थी, इसीलिए अब बहुत ज्यादा कोशिश करने के बाद लैरी को आखिरकार एक म्यूजियम में नाइट गार्ड की नौकरी मिल जाती है। ये शहर का सबसे बड़ा हिस्टोरिक म्यूजियम था, जहां पर अलग-अलग टाइप की प्राचीन चीजें रखी गई थी। यहाँ पर म्यूजियम की मैनेजमेंट टीम को उतना ज्यादा मुनाफा नहीं हो रहा था, इसीलिए उन लोगों ने डिसाइड किया कि वो फिलहाल म्यूजियम में काम करने वाले तीन बूढ़े गार्ड्स को निकाल कर सिर्फ लैरी को ही काम पर रखेंगे, जिससे कि उनका खर्चा भी बच जाएगा और काम भी हो जाएगा। ये सारी बातें पता चलने पर वो तीनों बूढ़े गार्ड अपना सामान पैक करने लग जाते हैं। वो तीनों तो इतने सालों से काम कर रहे थे, लेकिन अब उन्हें जाना पड़ेगा। वो म्यूजियम की चाबियां और सारी चीजें लैरी को हैंड ओवर करने लग जाते हैं। साथ ही साथ उन तीनों बूढ़े आदमी ने लैरी को एक मैनुअल दिया, जिसके अंदर कई सारे इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए थे। उनमें से एक बूढ़ा आदमी कहता है कि तुम्हें रात के वक्त सावधान रहना पड़ेगा और किसी को भी बाहर जाने मत देना। लैरी तो उन बूढ़े अंकल की बातों को समझ ही नहीं पा रहा था कि वो क्या कहना चाहते थे, पर इन सारी चीजों के बारे में ज्यादा कुछ सोचे बिना लैरी म्यूजियम के अंदर अपनी नाइट गार्ड की नौकरी करना स्टार्ट कर देता है। लैरी को लग रहा था कि नाइट गार्ड की नौकरी में तो कुछ करना ही नहीं होता, सिर्फ एक जगह बैठकर सोना होता है, लेकिन शायद आज उसका भ्रम टूटने वाला था। रात होने पर अब लैरी ही पूरे म्यूजियम में अकेला होता है। तभी थोड़ी देर में अचानक लैरी को कुछ जोर से आवाज आने लगी। जब लैरी म्यूजियम के बीचों बीच देखने जाता है, तभी उसे पता चला कि यहाँ पर रखे गए बड़े डायनासोर के स्केलेटन गायब हैं। चारों तरफ ढूंढने पर भी डायनासोर का स्केलेटन नहीं मिलता। पर तभी लैरी की नजर अपने साइड में गई, जहाँ पर डायनासोर का वो बड़ा सा स्केलेटन जिंदा हो चुका था। वो तो म्यूजियम में यहाँ वहाँ घूम रहा होता है। यहाँ जैसे ही डायनासोर के स्केलेटन ने लैरी को देखा, तब वो उसका लगातार पीछा करने लग जाता है। लैरी कुछ समझ नहीं पा रहा था। फिलहाल तो वो अपनी जान बचाकर वहाँ से भाग रहा होता है। पर थोड़ी देर बाद जाकर लैरी को पता चला कि ये डायनासोर का स्केलेटन उसे मारना नहीं चाहता, बल्कि उसके साथ खेलना चाहता है। वो डायनासोर तो हड्डी के एक टुकड़े को बार-बार लैरी की तरफ फेंक रहा था, जिससे कि वो उसके साथ खेले। लैरी ने तुरंत ही वो हड्डी दूर फेंक दी थी, जिससे कि डायनासोर का स्केलेटन भी उसे लेने के लिए चला जाता है। लेकिन अब यहाँ म्यूजियम के अंदर रखे गए सारे एंशिएंट जानवर जिंदा हो चुके थे।
लैरी बिल्कुल भी नहीं समझ पाता कि ये क्या हो रहा है। वो तो डायरेक्टली अब उन्हीं बूढ़े आदमी द्वारा दिए गए इंस्ट्रक्शंस को पढ़ने लग गया था, जिसमें कि सबसे पहला लिखा होता है कि हड्डी को फेंक दो। लैरी ने वैसा डायनासोर के स्केलेटन के साथ किया भी था, जिससे कि लैरी की जान बच गई। यानी उन बूढ़े आदमियों को इन सारी चीजों के बारे में पहले से ही पता था और उन्होंने इन मुसीबतों का सोल्यूशन इंस्ट्रक्शंस में लिखा था। म्यूजियम के अंदर रखे गए प्राचीन काल के हाथियों के भी अवशेष अब जिंदा हो जाते हैं। म्यूजियम के अंदर जितने भी जानवर और उनके स्केलेटन्स रखे गए थे वो किसी न किसी वजह से जिंदा हो जा रहे थे। लेकिन लैरी तो एकदम कंफ्यूज होकर सिर्फ और सिर्फ मैनुअल पढ़ने लग जाता है। इंस्ट्रक्शंस में लिखा था कि अफ्रीका के जानवरों को बाहर नहीं आने देना है, उनके दरवाजे को लॉक कर दो और साथ ही साथ तुम्हें कैपेचिन मंकी से सावधान रहना है क्योंकि वो बड़े चतुर होते हैं, वो बार-बार चाबियां चुरा लेते थे। लैरी तुरंत ही एक दूसरी जगह पर चला जाता है जहां अफ्रीका के बहुत सारे शेर और बाघ मौजूद थे। वो सब जैसे ही बाहर आने लग गए, लैरी तुरंत ही उस जगह को बंद कर देता है, लेकिन उसकी जेब में जो चाबियां मौजूद थी वो वहां पर होती ही नहीं। दरअसल ये कैपेचिन मंकियों का ही किया धरा होता है जिन्होंने चाबियां चुरा ली थी। जब लैरी कैपेचिन मंकियों से चाबी मांग रहा होता है तब वो मंकी तो बड़ी अजीब तरीके से लैरी का मजाक उड़ा रहे थे, लेकिन फिलहाल लैरी ने कैसे भी मंकी से वो चाबी ले लिया था, जिससे कि वो बहुत ही खूंखार अफ्रीकी टाइगर्स और लायंस को उसी कमरे में बंद कर देता है। पर यहीं पर बात खत्म नहीं होती। म्यूजियम के अंदर तो अब बड़े प्राचीन लोग भी जिंदा हो गए थे, जिन्हें देखकर लैरी वहां से भागने लग जाता है। देखते ही देखते म्यूजियम की छोटी सी छोटी एंशिएंट चीजें जिंदा हो चुकी थी। अब इन सारी चीजों के पीछे कौन हो सकता है ये तो हमें थोड़ी देर में पता चल ही जाएगा। अब यहाँ एंशिएंट सेना और रोमन सेना के कई सारे छोटे-छोटे सोल्जर्स जिंदा हो चुके थे। वो तो लैरी को एक बड़ा सा दुश्मन समझ के उसे पकड़ लेते हैं और उसे अपना बंदी बनाकर उसके ऊपर हमला करने लग जाते हैं। हालांकि उन सारे लोगों के हमले बहुत ही ज्यादा छोटे थे, जिससे कि लैरी को कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन लैरी समझ ही नहीं पा रहा था कि वो यहाँ से बाहर कैसे निकले। उन छोटे-छोटे सैनिकों की संख्या तो बहुत ही ज्यादा थी, पर तभी एक एंशिएंट आदमी घोड़े पर सवार होकर वहां पर आता है और लैरी को बचाकर अपने साथ लेके चला जाता है। उस बूढ़े आदमी का नाम रोज बैन होता है, जो अमेरिका के तीसवें प्रेसिडेंट थे। अब बैन ने यहाँ पर लैरी को सारी बातें बताई। उन्होंने कहा कि 1950 में इस म्यूजियम के अंदर एक ममी के मकबरे को लेकर आया गया। सभी को लग रहा था कि ये ममी एक नॉर्मल है जो दर्शकों के लिए एक आकर्षक का काम करेगी, लेकिन इस ममी के ताबूत पर गोल्डन टाइप का कुछ सामान चिपका हुआ था, जिसमें कि बहुत सारी काली शक्तियां मौजूद थीं और इन्हीं सारी शक्तियों की वजह से म्यूजियम में मौजूद सारी बेजान चीजें जिंदा हो चुकी थीं। एंशिएंट जानवरों के स्केलेटन से लेकर वो सारी चीजें जिसके बारे में हम इंसान इतिहास में बातें किया करते थे। लेकिन म्यूजियम के अंदर मौजूद ये सारी अजीब चीजें सिर्फ और सिर्फ रात के समय ही तक जिंदा रह पाती। सुबह होने पर ये सब अपने आप ही गायब हो जाते हैं और अगर ये सब बाहर निकल भी गए तो अगर इनके ऊपर सूर्य की रोशनी पड़ेगी तब ये पूरे के पूरे नष्ट हो जाएंगे।
लेकिन लैरी को अब किसी भी तरीके से इन सारे एंशिएंट जानवरों को रात के समय म्यूजियम से बाहर निकलने से रोकना होगा, नहीं तो ये सारी खौफनाक चीजें शहर के अंदर तबाही मचा देंगी। लैरी तो सोचने लगा था कि वो तो यहाँ पर एक नाइट गार्ड की नौकरी करने आया था, आखिरकार उसे ये सारी खतरनाक चीजें क्यों करनी पड़ रही हैं? इन सारी चीजों से फ्रस्ट्रेटेड होकर लैरी अब उन तीनों बूढ़े आदमियों से मिल रहा था जो कभी इस म्यूजियम में नाइट गार्ड की नौकरी किया करते। लैरी ने बताया कि इस म्यूजियम के अंदर कोई श्राप मौजूद है जिसकी वजह से सारी एंशिएंट चीजें अपने आप ही जिंदा हो जा रही हैं। और ये बात तुम तीनों ने मुझे पहले क्यों नहीं बताई? मैं तो यहाँ पर सिर्फ नाइट गार्ड की नौकरी करने आया था, ना ही ये सारी अजीब चीजें झेलने के लिए। लैरी ने डिसाइड किया कि वो इस म्यूजियम में अब काम नहीं करेगा, इसीलिए वो उन तीनों बूढ़े आदमियों को दोष देकर वहां से जाने लग जाता है। म्यूजियम के थोड़ी ही दूर पर जाने के बाद लैरी को उसका बेटा उसके स्टेप फादर के साथ मौजूद हुआ दिखाई देता है। लैरी के बेटे का स्टेप फादर जिसका नाम डॉन था, वो लैरी को कॉन्ग्रेचुलेट कर रहा होता है उसके म्यूजियम में नई जॉब लगने के कारण। लेकिन डॉन को यह अंदाजा ही नहीं था कि लैरी तो अभी ये म्यूजियम की जॉब छोड़ने वाला है। तभी लैरी का बेटा उसे अपने एक और फंक्शन में बुलवाता है जो कि उसके स्कूल में पेरेंट्स डे के दिन होने वाला था। ये सारी बातें करने के बाद डॉन लैरी के बेटे को लेकर चला गया था। लेकिन अब लैरी सोचने लगा कि अगर उसने म्यूजियम वाली जॉब अभी छोड़ दी तब वो अपने बेटे की नजर में गिर जाएगा। दरअसल बात ये थी कि लैरी का बेटा उससे ज्यादा कनेक्टेड ना होकर उसके स्टेप फादर यानी कि डॉन से कनेक्टेड था। डॉन एक बहुत ही बड़ा बिजनेसमैन होता है, इसीलिए लैरी का बेटा भी उसके जैसा ही बनना चाहता था और ये बात कहीं ना कहीं लैरी को बहुत ही बेकार लगती। इसीलिए अब सिर्फ अपने बेटे के खातिर लैरी उस म्यूजियम के अंदर वापस चला जाता है अपनी गार्ड की नौकरी करने के लिए। अब लैरी उन तीनों बूढ़े आदमियों से पूछ रहा था कि ये सारी चीजें क्या हो रही थी म्यूजियम में। तब जाकर उन तीनों बूढ़े आदमियों ने वही कहा जिसे कि बेन ने बताया था, ये सब उस एंशिएंट ममी के मकबरे पर लगी हुई सोने के टुकड़े की वजह से हो रहा है। पर लैरी अब उन तीनों बूढ़े आदमियों से इस बात का सॉल्यूशन मांग रहा था कि वो ये सब कैसे ठीक करेगा। तब जाकर वो बूढ़े गार्ड्स लैरी को एडवाइस देते हैं कि तुम्हें इस म्यूजियम में मौजूद सारी एंटीक और प्राचीन चीजों के बारे में सबसे पहले पढ़ना पड़ेगा, जिसके बाद ही तुम सोच पाओगे कि एक एक से कैसे निपटना है। इन सारी चीजों के अलावा लैरी के पास और कोई भी ऑप्शन नहीं बचता, इसीलिए बिना टाइम वेस्ट किए लैरी म्यूजियम में मौजूद सारी एंटीक चीजों के बारे में बुक्स पढ़ने लग जाता है। उसने डायनासोर से लेकर उस समय के रहने वाले आदिवासियों और कबीले के बारे में भी पढ़ लिया था, जिससे कि लैरी के पास उन सारी एंशिएंट चीजों के बारे में एक अच्छा खासा नॉलेज हो गया। लैरी तो म्यूजियम में पूरा दिन यही सारी चीजें पढ़ता रहा। अब यहाँ रात होने वाली थी, यानी कि लैरी को इस बात का अंदाजा था कि वो सारी एंशिएंट चीजें अब जिंदा होने वाली हैं। इसीलिए अब लैरी ने अपने पास उन तीनों बूढ़े आदमियों द्वारा दिया गया इंस्ट्रक्शन अपने सामने रखा और अपनी नॉलेज के हिसाब से प्लान बनाने लगा। सबसे पहले उसे पीछा छुड़वाना था उस स्केलेटन वाले बड़े से डायनासोर से। तो यहाँ लैरी को पता था कि वो डायनासोर हड्डी फेंकने पर उसके साथ खेलता है, इसीलिए लैरी ने उस हड्डी के टुकड़े में एक रिमोट कंट्रोल कार बांध दी और उसे अपने से दूर लेके जाके चलाने लगा। और लैरी का ये प्लान लिटरली काम करता है।
डायनासोर का स्केलेटन जिंदा होने के बाद उस हड्डी के पीछे भागने लगा था, यानी कि लैरी ने सबसे पहला टास्क तो अपना कंप्लीट कर लिया होता है। अब यहाँ कुछ आदिवासी आग जलाने की लगातार कोशिश करते हुए चिल्ला रहे थे। तभी लैरी ने उन आदिवासियों का काम आसान करने के लिए उन्हें एक लाइटर दे दिया, जिसकी मदद से वो आदिवासी बड़ी आसानी से आग जला सकते हैं। पर चौंका देने वाली बात तब हुई जब वो आदिवासी खुद के कपड़ों और बालों में भी आग लगा दे रहे थे। लैरी तुरंत फायर एक्सटिंग्विशर लेके आके उन सभी पर मारने लगा, जिससे कि उन आदिवासियों पर लगी हुई आग बुझ जाती है। लैरी इस बात को समझ गया था कि जो भी सुविधाएं और फैसिलिटीज इस टाइम पर मौजूद हैं वो प्राचीन समय में नहीं हुआ करती थी, इसीलिए अब आगे से उसे थोड़ा सावधान रहना पड़ेगा ये सारी चीजें करने के लिए। लैरी तो रोमन और एंशिएंट लोगों के एक दूसरे में होने वाले घमासान युद्ध को भी सॉल्व करने में मदद करता है। ये वही सैनिक थे जो एकदम छोटे-छोटे होते हैं और कुछ समय पहले उन्होंने लैरी पर हमला करने की भी कोशिश की थी। लैरी ने अच्छे से हिस्ट्री पढ़ी थी, इसीलिए उसने उन दोनों की लड़ाई को सॉल्व करने का ट्राई किया, लेकिन वो सारे रोमन सैनिक और उनके दुश्मन तो मानते ही नहीं। वो मंकी भी चाबियां लेकर यहाँ से वहाँ भाग रहा था। लैरी ने सभी को लगभग कंट्रोल कर लिया होता है, लेकिन वो मंकी एकदम से बेलगाम था। वो चाबियां लेकर यहाँ से वहाँ भाग रहा होता है। तभी अचानक एक आदिवासी जल्द से जल्द वहाँ आया और बंदर से चाबियां लेकर म्यूजियम से बाहर निकल गया। लैरी को जब ये बात पता चली तब वो तुरंत ही उस आदिवासी को बचाने चले जाता है, क्योंकि कुछ ही देर के अंदर ही अंदर सुबह होने वाली थी और अगर वो आदिवासी सूर्य की किरणों के कांटेक्ट में जरा भी आया तब वो पूरा धूल में मिट जाएगा और फिर उसे बचाना नामुमकिन होगा। पर जब तक लैरी उस आदिवासी को बचाने के लिए पास में जाता, अगले ही मोमेंट में वो आदिवासी तो पूरा मिट्टी में कन्वर्ट हो जाता है। बुरी बात तो तब हुई जब वहाँ रोड साफ करने वाली गाड़ी उस पूरी मिट्टी को अपने साथ लेकर चली जाती है, यानी कि अब उस आदिवासी को फिर से जिंदा करना नामुमकिन था। म्यूजियम से एक एंटीक चीज गायब हो चुकी थी, इस बात का पता लैरी को चल जाता है। अब अगले दिन जब म्यूजियम के मैनेजर को ये बात पता चलती है कि म्यूजियम के अंदर आग लगी थी और लैरी ने कुछ किया ही नहीं, इन सारी चीजों की वजह से मैनेजर ने लैरी को म्यूजियम की उस जॉब से निकाल दिया था। उसी समय लैरी का बेटा उससे मिलने आया हुआ होता है, जिसने कि मैनेजर और लैरी की ये सारी बातें सुन ली थी। लैरी का बेटा तो उससे बहुत ही ज्यादा नाराज होकर वहां से जाने लगता है। अब लैरी क्या करे कुछ समझ ही नहीं रहा था। एक तरफ तो उसकी जॉब भी चली गई और दूसरी तरफ उसका बेटा अब उससे नफरत करता है। इन्हीं सारी चीजों की वजह से लैरी अपने मैनेजर के सामने गिड़गिड़ाने लगा था। वो कहता है कि प्लीज मुझे एक और चांस दिया जाए, मैं आगे से कोई गलती करूंगा ही नहीं। इस समय लैरी के लिए ये जॉब बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट थी। जब ये बात मैनेजर को पता चलती है तब उसने लैरी को एक आखिरी चांस दिया। लैरी अब म्यूजियम के अंदर अपना नाइट गार्ड का जॉब करने लग जाता है। एक दिन लैरी को म्यूजियम के अंदर सारा नाम की एक रिसर्चर दिखाई दी, जो म्यूजियम में मौजूद एक एंशिएंट लड़की के स्टैचू पर रिसर्च कर रही होती है। लैरी तो तुरंत सारा के पास जाकर इन सारी चीजों के बारे में बात करने लग जाता है, लेकिन यहाँ लैरी ने सारा को सब कुछ बता दिया था कि रात के समय म्यूजियम में मौजूद सारी चीजें जिंदा हो जाती हैं। हालांकि सारा लैरी की किसी भी बातों पर भरोसा ही नहीं करती।
उसे तो ये सारी चीजें एकदम बेतुकी लगती हैं। तभी लैरी ने बताया कि तुम जिस लड़की के स्टैचू पर रिसर्च कर रही हो वो भी रात के समय जिंदा हो जाती थी और अगर तुम चाहो तो मैं उस लड़की से तुम्हारी मुलाकात करवा सकता हूँ, जिससे कि तुम अपना रिसर्च बड़ी ऑर्गेनिक तरीकों से कर सकती हो। लेकिन यहाँ पर सारा लैरी की किसी भी बातों को सीरियसली ना लेते हुए वहां से चली जाती है। अब यहाँ लैरी ने डिसाइड किया कि वो किसी भी तरीके की हरकत नहीं कर सकता क्योंकि ये उसका आखिरी चांस है। और अब इन्हीं सारी चीजों की वजह से लैरी का बेटा उससे नफरत करता है, इसीलिए लैरी तुरंत ही अपने एक्स वाइफ के घर पर चला गया था अपने बेटे से मिलने के लिए। लेकिन लैरी की एक्स वाइफ बताती है कि तुम्हारा बेटा तुमसे बहुत ही ज्यादा नाराज है और इस समय तुम उससे मिल ही नहीं सकते। लैरी बहुत ही ज्यादा रिक्वेस्ट कर रहा था कि मुझे अपने बेटे से मिलने दो, क्योंकि अगर अभी मैंने उसे सारी रियलिटी नहीं बताई तब वो जिंदगी भर यही सोचता रहेगा कि उसका फादर एक लूजर है। लैरी ने अपनी एक्स वाइफ से बहुत ही ज्यादा रिक्वेस्ट करते हुए ये मनवा लिया था कि वो अपने बेटे को एक बार म्यूजियम में लेकर जाए, क्योंकि लैरी अपने बेटे को सब कुछ बताना चाहता था। अब यहाँ लैरी कुछ ही देर बाद अपने बेटे को लेकर म्यूजियम के अंदर पहुंच जाता है। लैरी ने अपने बेटे को सब कुछ बता दिया था कि ठीक 12 बजते ही म्यूजियम में रखी गई सारी प्राचीन चीजें अपने आप ही जिंदा हो जाती। अब लैरी और उसका बेटा बेसब्री से 12 बजने का वेट करने लग जाते हैं। जैसे ही 12 बजता है तब लैरी का बेटा आसपास देखने लगा था, लेकिन कोई भी एंशिएंट चीज वापस जिंदा नहीं होती। ये जानकर लैरी एकदम से चौंक जाता है कि आखिर ये कैसे हो सकता है। लैरी का बेटा समझने लगा था कि उसका फादर उसे जरूर बेवकूफ बना रहा है, लेकिन जब लैरी थोड़ी सी छानबीन करता है तब उसे वहां वही तीन बूढ़े गार्ड्स मिले थे जो लिटरली म्यूजियम के अंदर चोरी कर रहे होते हैं। दरअसल उन तीनों बूढ़े आदमियों का ये बहुत पहले से प्लान था कि वो अपने ही म्यूजियम के अंदर चोरी करें और इसीलिए उन तीनों ने अपनी गार्ड की नौकरी छोड़ दी। अगर वो म्यूजियम से सारी चीजें चोरी करते हैं तो सारा इल्जाम लैरी के ऊपर जाएगा। लैरी ने देखा कि वो तीनों बूढ़े आदमी सारी एंशिएंट चीजों के साथ साथ ममी के मकबरे पर लगा हुआ वो गोल्डन क्यूब भी अपने साथ लेकर जा रहे हैं, जिसे कि उन्होंने डिसेबल किया है और इसी वजह से रात होने पर ये सारे एंशिएंट चीजें जिंदा नहीं हुई। लेकिन थोड़े ही देर बाद लैरी के बेटे ने उस गोल्डन क्यूब को अपने हाथ में ले लिया था। लैरी अपने बेटे को सब कुछ सच सच बताना चाहता था, इसीलिए उसने कहा कि तुम गोल्डन क्यूब को एक्टिवेट कर दो। लैरी के बेटे ने जैसे ही उसे एक्टिवेट किया तभी ममी का काला जादू चारों तरफ फैल जाता है और अब एक बार फिर म्यूजियम की सारी एंशिएंट चीजें जिंदा होने लगी थी। वो तीनों बूढ़े आदमी इन सारी चीजों से डरकर ऊपर की तरफ भागने लग जाते हैं। वो तीनों बूढ़े आदमी इजिप्शियन फेरो के पास पहुंचकर सारी चीजें बंद कर देते हैं, जिससे कि लैरी और उसका बेटा बाहर ना निकल सके। पर तभी मम्मी के साथ साथ इजिप्शियन फेरो भी जिंदा हो चुका था। तभी उस इजिप्शियन फेरो ने अपना चेहरा दिखाया जो कि एक इंसान होता है। उसे इंग्लिश लैंग्वेज आती थी, इसीलिए वो लैरी से बातें कर रहा होता है। लैरी ने इजिप्शियन फेरो को सारी बातें बताई कि कैसे हमारा म्यूजियम बहुत ही ज्यादा खतरे में है। इजिप्शियन फेरो अपनी थोड़ी सी सेना लेकर लैरी के साथ म्यूजियम में आ जाता है, जिस जगह पर सारे के सारे एंशिएंट चीजें एक दूसरे से फाइट कर रही थी और अगर इस तरीके से चलता रहा ना तो पूरा म्यूजियम ही डिस्ट्रॉय हो जाएगा।
तभी यहाँ लैरी चिल्लाते हुए सभी को शांत करता है और थोड़ा सा मोटिवेट करने लग जाता है। लैरी ने बताया कि तीन बूढ़े आदमी सारी चीजें चुरा कर लेकर जा रहे हैं और अगर म्यूजियम की कोई भी चीजें चोरी हुई तब ये सारी चीजें बंद कर दी जाएंगी और तुम सभी रात के समय जिस तरीके से जिंदा होते हो वो भी पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा। एक तरह से तुम सभी हमेशा हमेशा के लिए गहरी नींद में सो जाओगे। लैरी की ये बातें सुनकर सभी एकदम चौंक जाते हैं। उन्हें कैसे भी अपना एग्जिस्टेंस बनाए रखना था, इसीलिए अब वो सारी एंशिएंट चीजें जो जिंदा हो चुकी थी वो उन तीनों बूढ़े आदमियों को पकड़ने लग जाती हैं। उनमें से दो बूढ़े आदमी तो उनके हाथ आ गए थे, लेकिन तीसरा बूढ़ा आदमी गोल्डन क्यूब को अपने साथ लेके भागता रहता है। वो तुरंत ही गाड़ी में बैठ गया था और जल्द से जल्द म्यूजियम से दूर जाने लगा। तब जाकर पता चलता है कि गाड़ी के चारों टायर्स पंक्चर हैं, जिसे और किसी ने नहीं बल्कि रोमन साम्राज्य के उन्हीं छोटे-छोटे लोगों ने किया था। यहाँ पर अब प्रेसिडेंट बेन और वो कांच वाली लड़की भी जिंदा हो गई थी, पर अब वो गार्ड गोल्डन क्यूब को लेकर एक घोड़ा गाड़ी से भागने लगा था। बूढ़े आदमी के ठीक सामने वही ग्लास वाली लड़की मौजूद थी जो उससे टकराने वाली होती है। तभी अचानक प्रेसिडेंट बेन उसे बचाने के लिए खुद सामने आ जाते हैं, जिससे कि घोड़ा गाड़ी से लगने की वजह से उनकी बॉडी के दो टुकड़े हो चुके थे। वो बूढ़ा आदमी तो दूर भागते जा रहा था। अब उस ग्लास वाली लड़की ने प्रेसिडेंट बेन की मदद करने के लिए पास ही में पड़े वैक्स की मदद से उनकी पूरी बॉडी को ज्वाइन कर दिया था, जिससे कि प्रेसिडेंट बेन पूरी तरीके से ठीक हो जाते हैं। पर अब लैरी बता रहा था कि हमें किसी भी तरीके से उस बूढ़े आदमी को पकड़ना पड़ेगा, इसीलिए अब रोमन साम्राज्य के सभी सिपाही और इजिप्शियन ग्रूम उस बूढ़े आदमी का लगातार पीछा करने लग जाते हैं, क्योंकि अगर वो बूढ़ा आदमी गोल्डन क्यूब लेकर यहाँ से भाग गया तब म्यूजियम में मौजूद सारी चीजें फिर कभी जिंदा ही नहीं हो पाएंगी। लैरी भी अब अपनी जान पर खेलकर उस बूढ़े आदमी का लगातार पीछा करने लगा था, क्योंकि ये सारी चीजें ठीक करने का उसके पास सिर्फ एक लास्ट चांस था। अगर ये बात उसके मैनेजर को पता चली तब उसकी जॉब हमेशा हमेशा के लिए चली जाएगी। इसीलिए अब लैरी ने इजिप्शियन ग्रूम की मदद से उस बूढ़े आदमी के घोड़ा गाड़ी को डिस्ट्रॉय कर दिया और उसका भागकर लगातार पीछा करने लगा। वो बूढ़ा आदमी तो गोल्डन क्यूब लेकर एक सेंट्रल पार्क में चला जाता है, लेकिन अब सारे एंशिएंट लोगों ने उसे घेर लिया था, इसीलिए अब उसके जाने का कोई रास्ता ही नहीं होता है। लैरी जल्द से जल्द बूढ़े आदमी को पकड़कर उससे गोल्डन क्यूब हासिल कर लेता है। तभी लैरी को पता चला कि कुछ ही देर के अंदर सुबह होने वाली है और अगर ये सारे सैनिक जो कि अब बाहर आ चुके हैं वो सूर्य की किरणों के कांटेक्ट में आएंगे तब वो पूरी तरीके से मिट्टी में मिल सकते थे और इन सारी चीजों से म्यूजियम को भारी नुकसान होने के साथ साथ ये एंशिएंट लोग हमेशा हमेशा के लिए सो जाते। इन सारी चीजों की वजह से लैरी ने कहा कि हमें जल्द से जल्द म्यूजियम पहुंचना पड़ेगा, इसीलिए बाहर आए हुए सारे जानवर और सभी लोग लगातार म्यूजियम की तरफ बढ़ने लग जाते हैं। तब यहाँ रास्ते में सारा भी मौजूद थी जिसने कि लैरी से बात की थी और वो उस ग्लास वाली लड़की पर रिसर्च भी करने आई थी। जब उसने सारे एंशिएंट चीजों को जिंदा चलते हुए देखा तब सारा की आंखें एकदम खुली की खुली रह गईं। उसे समझ आ जाता है कि लैरी झूठ नहीं बोल रहा था। समय रहते लैरी ने सारे एंशिएंट लोगों को म्यूजियम के अंदर ला दिया था, यानी कि उन सभी की जान अब एकदम सेफ है।
सारा म्यूजियम के अंदर आकर लैरी को बहुत ही ज्यादा थैंक यू कहती है और अब वो अपनी ग्लास वाली लड़की के ऊपर आराम से रिसर्च कर सकती थी, जो अब रियल लाइफ में जिंदा है। अगले दिन न्यूज के अंदर म्यूजियम के बारे में बहुत सारी खबरें छप रही थी कि कैसे म्यूजियम में बहुत सारी एंशिएंट आदिवासी चीजें जिंदा हो चुकी थी और अब देखते ही देखते ये न्यूज पूरी दुनिया में फैल जाती है। अगले दिन जब म्यूजियम के मैनेजर को ये सब पता चला तब उसने लैरी को काम से निकाल दिया था, पर तभी म्यूजियम के अंदर दूर दूर से विजिटर्स देखने आ चुके थे। दरअसल पूरी दुनिया में इस म्यूजियम की खबर फैलने के कारण विजिटर्स यहाँ की एंशिएंट चीजों को देखना चाहते थे, क्योंकि उन्हें ये सारी चीजें रियल लग रही होती हैं। म्यूजियम का बिजनेस पहले से काफी गुना बढ़ चुका था। ये सारी चीजें समझने के बाद म्यूजियम के मैनेजर ने लैरी को वापस जॉब पर रख लिया था। लैरी भी बहुत कम समय में काफी ज्यादा फेमस हो चुका था। लैरी का बेटा उसे अब लूजर नहीं समझता, बल्कि उसने तो अपने फादर को करियर डे में भी बुलाया था जो उसके स्कूल में होता है। लैरी इस बात से बहुत ज्यादा खुश था कि वो अपने बेटे के नजरों में काफी ऊंचा हो गया है। लैरी अपने नाइट गार्ड की जॉब बहुत ही अच्छी तरीके से करता, क्योंकि उसे एंशिएंट लोगों में एक तरीके से अपनी फैमिली मिल चुकी थी। लैरी हर रात एंशिएंट लोगों के साथ मिलता और बड़ी मजे से पार्टी करता, जैसे कि लैरी को अपने जीने का मकसद मिल गया हो कि उन्हें इन सारे लोगों की रक्षा करनी है। अंत में दिखाया जाता है कि वो तीनों बूढ़े जो यहाँ पर चोरी करने आए थे, उन्हें सारे एंशिएंट लोग सजा के तौर पर म्यूजियम के अंदर ही काम करने के लिए बोलते हैं और वो तीनों मजबूरी के कारण साफ सफाई करने लगे थे। इसी तरीके से हमारी एडवेंचरस कहानी यहीं खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना भूलना मत, और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर कर देना। मिलते हैं इसी तरीके की एडवेंचरस और मजेदार कहानियों में, तब तक के लिए बाय बाय।